नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Automation Hub Sarthak में आप लोगों का स्वागत है। और आज एक सिंपल सा वीडियो बना रहा हूँ, ज़्यादा कुछ है नहीं, बट आपने देखा होगा जब भी हम कोई भी ऑटोमेशन स्क्रिप्ट रन करते हैं वो ब्राउज़र में Chrome is being controlled by automated software आता है। ये चीज़ ChromeOptions से रिमूव होता है, लेकिन कभी-कभी होता है, कभी-कभी नहीं होता है, क्योंकि ChromeOptions में उस पर्टिकुलर क्लास में इतने सारे मेथड्स डेप्रिकेट होते रहते हैं, क्योंकि Chrome as a browser evolve करे जा रहा है, करे जा रहा है, तो उसके मेथड्स को और इम्प्रूव कर रहे हैं, फास्ट कर रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, तो बहुत बार वो काम चलता नहीं है। ये आज 2023 मई में ये चल रहा है, मैं आज जो दिखाऊंगा वो चल रहा है, लेकिन वो 2024 में चलेगा बोल के मेरे पास कोई गारंटी नहीं है। ये वीडियो आप साल भर बाद देखोगे, बोलोगे नहीं चल रहा, तो मैं उसका कोई गारंटी नहीं ले सकता। बट अभी मैं आपको दिखा देता हूँ एक्चुअली माजरा क्या है। अगर यहाँ पे कोड पे चलोगे, मैंने एक सिंपल कोड लिखा है जिसमें गूगल ओपन कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा, ठीक है। राइट क्लिक करके रन एज किया, जावा एप्लीकेशन ओपन किया, तो आप देखिए ये यहाँ पे आ रहा है Chrome is being controlled by automated test software. मुझे इसको नहीं यूज करना, मुझे इसको कंट्रोल करना है कि ये, ये एक infobar है, ये क्रोम का एक infobar है। मैं नहीं चाहता infobar में ये वाला लाइन आए। मैंने बहुत टाइम पहले ChromeOptions का एक वीडियो बनाया था, लेकिन उस वीडियो में उस टाइम पे जो बनाया था, जो मेथड मैंने दिया था, वो आज काम नहीं कर रहा। तो चलिए अभी इसको बना देते हैं। तो पहले ChromeOptions क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, ठीक है। फिर आपको, अ, वो infobar डिसेबल करने के लिए आपको ये ऑप्शंस रेफरेंस से एक मेथड है सेट एक्सपेरिमेंटल ऑप्शन, यहाँ पर वो पास करना पड़ेगा। इसमें आपको जो की है ये देना पड़ेगा excludeSwitches, और यहाँ पर आपको Arrays.asList एक मेथड आता है, यहाँ पर आपको ऑटोमेशन इनेबल करना पड़ेगा, इनेबल माइनस ऑटोमेशन, बट यहाँ पर आपको disable-infobars लिखना पड़ेगा। तो ये सारे एनोटेशन से की वैल्यू आपको याद रखने पड़ेंगे, नहीं तो आप गूगल कर लेना, नहीं तो मेरे, मेरे से ही ले लो, क्या फ़र्क पड़ता है। फिर वो कंट्रोल शिफ्ट ओ कर देना, ठीक है। तो ये आपका इन्होंने हो गया डिसेबल। अभी यहाँ पर आपको ऑप्शंस रेफरेंस को पास करना पड़ेगा क्रोम ड्राइवर कंस्ट्रक्टर में, ठीक है, हो गया। अब मैं इसको रन करता हूँ, देखेंगे इसके आउटपुट में वो हुआ नहीं, रन एज हुआ कि नहीं, वो infobar डिसेबल हुआ कि नहीं चेक करते हैं। देखिए बराबर से डिसेबल हो गया। तो बस इस वीडियो में इतना ही बताना था, बहुत सिंपल सा वीडियो है, ज़्यादा कुछ है नहीं। बट ये चीज़ 2024 में या पता नहीं काम करेगा नहीं, मुझे नहीं पता। मैं अभी लेटेस्ट selenium 4.9.0 में शिफ्ट हो चुका हूँ, जो लेटेस्ट selenium जावा का डिपेंडेंसी है उस पर मैंने आपको ये करके दिखा दिया है। तो ये मैं, ये जो पर्टिकुलर स्टेटमेंट है इसको कमेंट में भी मैं टाइप कर दूंगा हैशटैग के साथ, तो आप इसको उठा लेना अगर आपको वीडियो पॉज करके देखने में दिक्कत हो रही है तो। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये सिंपल सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। Thank you so much. Sarthak signing off.